गुड आफ्टरनून, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। मैं आपका GS एजुकेटर Rohit Kumar स्वागत करता हूं wifistudy with part one academy. तो आज फिर से हम लोग दोपहर दो बजे जुड़े हैं, जहां अब तक हम लोग देख रहे थे 2016 के पूछे गए प्रश्न। लेकिन यकीन मानिए 2016 में जो Static GK आए हैं ना, वो दम, जब, जबरदस्त यानी कहे दमदार Static GK देखने को मिले हैं। तो आइए देखते हैं वो Static GK क्या आपसे कितने Static GK सॉल्व होगा। बफर हो रहा है क्या भाई, जरा बताना बच्चे, बफर तो नहीं हो रहा है? बताइए जरा सा, बफर हो रहा है क्या? बफर तो नहीं हो रहा है, जरा बताओ जरा बच्चे, बफर तो नहीं हो रहा है ना? तो सर इस सेशन का 22 और 21 तारीख का पीडीएफ नहीं मिला है। चलो ठीक है, उसको डाउन मिल जाएगा पीडीएफ, परेशान मत हो, वीडियो लगवा देंगे, पीडीएफ लगवा देंगे बच्चे, परेशान मत होना, ठीक है। चलिए आइए देखें, तो आज आपको 40, रोजाना आपको 35 सवाल देखते थे, आज 40 सवाल है। क्यों 40 सवाल है? क्योंकि भाई साहब यकीन मानिए Static GK इस तरीके से पूछा है ना, मजेदार Static GK पूछा है, जबरदस्त। कितना बार बोले नहीं, अरे भाई साहब कितनी कितनी गुस्सा हो रही है यार। मतलब जब आप मेरे से पूछते हो तो मैं क्या चिढ़ता हूं क्या? बताओ कितना बार बोले, गुस्सा हो रही बिल्कुल लाल पीले। सर छह बजे वाली क्लास होगी ना आज? हाँ मैराथन है छह से आठ, आज six to eight P M marathon है बिल्कुल। चलिए आइए देखिए आगे, याद रखना दोपहर 12 बजे कहाँ जुड़ते हैं group d के लिए स्टैट, जो आप Static GK देखते हो चैप्टर वाइज तो मिस मत करिएगा। दोपहर 2 बजे भी आप जुड़े हो हमारे साथ, जहां अभी देख रहे थे आप पीवाईक्यू 2016 की, ठीक है। और आज मैराथन है छह बजकर पाँच मिनट से लेकर आठ बजकर पाँच मिनट तक, 2 घंटे का मैराथन। <clears throat> और फिर रात में 9 से लेकर कम से कम 11 बजे तक मैराथन। बच्चों ने कहा 12 बजे भी लगा दी, 11 बजे भी लगा दिया, लगा दिया जाएगा।
ठीक है, चलिए मैं अभी प्लस पे पढ़ा रहा हूं ज्योग्राफी, आप जरूर ज्वाइन करिए, बहुत फायदा होगा, यकीन मानिए। जिस एग्जाम, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं, चाहे वो SSC हो, रेलवे हो या फिर स्टेट लेवल एग्जाम हो, जो भी आप सब्सक्रिप्शन लो, रेफरल कोड लगाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं ना। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के लिए रेफरल कोड लगाकर आप ज्वाइन करिए। आइए सवाल नंबर देखिए, Jahangir was the dash Mughal emperor of India. Jahangir Bharat के कितने नंबर के मुगल सम्राट थे? सर 10 बजे वाली क्लास नहीं थी ना? बिल्कुल थी। अच्छा कल नहीं थी बच्चे। तो बताओ जहांगीर भारत के कौन से मुगल सम्राट थे भाई? चौथे। चलिए मोहम्मद नसीम जी शुक्रिया। तो चौथे थे भाई, चौथे। हे भगवान, भाजपा को याद करेंगे, भाजपा को, बादशाह को, यानी बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। कितना आसान पूछा है, कितना आसान सवाल पूछा है, देख लो। फिर बहादुर शाह जफर या द्वितीय जो लास्ट मुगल एम्पेरर है, है ना, अकबर का सुपुत्र। तो पहले छह मुगल सम्राटों का कार्यक्रम बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। औरंगजेब का उपाधि क्या था? आलमगीर, है ना। नेक्स्ट, 1600 ईस्वी में भारत में ट्रेडिंग पोस्ट स्थापित करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी को चार्टर किसने प्रदान किया? महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट, महारानी एलिजाबेथ सेकेंड, किंग जॉर्ज पंचम या king George six. Question number 2 बताइए बच्चे कि डैश देख लो किसका, किसने लगाया एलिजाबेथ फर्स्ट और किसने सेकेंड लगाया आपके सामने है। एलिजाबेथ फर्स्ट कब? तो 31 दिसंबर बच्चे, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को एलिजाबेथ फर्स्ट ने अनुमति दी थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करने के लिए। जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जब भारत को आजादी मिली, जब भारत को आजादी मिली तब ब्रिटेन के महाराज कौन थे, तब ब्रिटेन के सम्राट कौन थे, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जब भारत को आजादी मिली, <clears throat> सर प्लीज सिर्फ group d के लिए साइंस का स्पेशल क्लास चला दो, जब से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक वाइज। चलो ठीक है नसीम साहब, मैंने देख लिया कमेंट, आप प्लीज कमेंट रिपोर्ट रेगुलर ना करें।
तो भाई साहब बताइए कौन थे? किंग जॉर्ज, जॉर्ज सिक्स। जब भारत को आजादी मिली तब जॉर्ज सिक्स थे, याद रखिएगा। कौन है? George six. नेक्स्ट की बात करें, सोलह सौ ईस्वी में महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने ईस्ट इंडिया इंडीज कंपनी के व्यापार के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार प्रदान किया और कंपनी का पहला कारखाना 1611 में मछलीपट्टनम में स्थापित किया गया। 1612 में फिर से सूरत। ओवरऑल देखें तो 1608 में सूरत तो है, लेकिन ये लीगल नहीं है, ये लीगल नहीं है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, मीथेन को हम क्या कहते हैं? लाफिंग गैस, आंसू गैस, मार्स गैस या non green house gas. Question number तीन, बहुत आसान, बहुत आसान भाई। मीथेन को मार्स गैस कहते हैं, लाफिंग गैस किसे कहेंगे? नाइट्रस ऑक्साइड N2O को कहेंगे। और टीयर गैस जरा बताइए, टीयर गैस किसे कहते हैं, जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। टीयर गैस किसे कहेंगे, टीयर गैस किसे कहेंगे जरा बताइएगा। टीयर गैस, टीयर गैस किसे कहेंगे? टीयर गैस बच्चे, टीयर गैस जरा बताना। टीयर गैस अमोनिया सीएस को, ठीक है। आगे देखिए, मीथेन एक बेरिंग बेरंग गंधहीन गैस है, इसे मार्स गैस कहते हैं। और ये गोबर गैस, गोबर गैस के लिए इंपॉर्टेंट, फिर आपका सीएनजी के लिए इंपॉर्टेंट, सीएनजी के लिए इंपॉर्टेंट है ना, महत्वपूर्ण। आगे देखिए, जयपुर में हवा महल का निर्माण किया गया किससे? सफेद और हरे संगमरमर, ग्रेनाइट, लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर या फिर सामान्य चट्टाने। क्वेश्चन नंबर चार, Hawa Mahal in Jaipur is constructed using. Hawa Mahal जो जयपुर में है उसका निर्माण किससे किया गया है? सफेद और हरे संगमरमर से, ग्रेनाइट से। भाई आसान सवाल निकालो ना, जब कहता है हवा महल है, गुलाबी शहर है, खुद से कॉमन सेंस निकालो। गुलाबी शहर है, पिंक सिटी है। भाई जब पिंक सिटी है तो पत्थर क्या होगा? गुलाबी तो होगा। ऑप्शन नंबर सी, लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से इसका निर्माण किया गया है। सोचो कैसे कैसे सवाल बन रहे हैं। किसने बनाया था? तो हवा महल भारत के जयपुर में एक महल है जिसका निर्माण लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से बनाया गया। देख लो फोटो। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में कछवाहा राजपूत शासक सवाई प्रताप सिंह के महाराज, जो सवाई जयसिंह के पोते ने लालचंद उस्ता के मदद से बनाया। और याद होगा कि कई बार पूछा जा चुका है कि कितनी खिड़कियां हैं, नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। कितने? 1953 विंडोज हैं, खिड़कियां हैं।
डैश के खेल की अवधारणा एक प्रतिद्वंदी को छूकर समाप्त कर देती है। Karate, kabaddi, judo, kalari. Question number 5 बताइए, देख लो Static GK किस तरह के सवाल पूछ रहा है। The concept of the game dash is eliminates an opponent by touching. Karate, kabaddi, judo, kalari. तो भाई कबड्डी खेलना हो गया, हुतूतू नहीं खेले हो। कबड्डी कितने आसान सवाल है, देख लो ना। कलारी पैटू ये कहां होता है? केरल में। कितने आसान है, मतलब केवल आपके आईक्यू लेवल को टेस्ट किया है, चेक किया है, केवल आईक्यू लेवल को चेक किया है बस। तो कबड्डी का मुख्य उद्देश्य क्या है कि प्रतिद्वंदी के पाले में छापा मारकर अंक हथियाना और बिना सांस उखड़े यथासंभव जितने भी खिलाड़ी हैं सबको मार दो। बिल्कुल कितने खिलाड़ी होते हैं कबड्डी में जरा बताइएगा? 7 खिलाड़ी होते हैं क्या? 7 प्लेयर होते हैं क्या? बिल्कुल। और बांग्लादेश का ये नेशनल गेम है, बांग्लादेश का बच्चे ये नेशनल गेम है, ठीक है। एक कार मुख्य रूप से डैश बल के कारण ब्रेक लगाने पर रुक जाती है, क्या होगा? गुरुत्वाकर्षण, केंद्राभिमुख घर्षण या केंद्रापसारक। क्वेश्चन नंबर 6। सात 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 सात, क्या बात है, क्या बात है, आज तो पूरे फॉर्म में हो भाई साहब, भाई साहब सारे। तो भाई क्या हो गई है? फ्रिक्शन। देख रहे हो, मतलब सोचो कितने आसान सवाल पूछे हैं। तो घर्षण, डिस्क और पैड गहिया की पहिया की गतिज ऊर्जा के बीच उत्पन्न ऊष्मा को परिवर्तित करता है, इसीलिए वाहन बंद हो जाता है। घड़ियों में इस्तेमाल होने वाला quartz, quartz used in clocks is, घड़ियों में इस्तेमाल होने वाला क्वार्ट्ज क्या है? नाइट्रोजन सिलिकेट है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड है, सोडियम सिलिकेट है, कैल्शियम सिलिकेट है। क्वेश्चन नंबर 7। तो भाई सिलिकॉन डाइऑक्साइड देख रहे हो, silicon dioxide option number B is correct, option number B is correct. तो वोल्टेज को यांत्रिक तनाव से, स्ट्रेस से बदलने की क्षमता को पीजो इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। और क्वार्ट्ज क्रिस्टल एक सटीक आवृत्ति बनाए रखते हैं जो घड़ी या घड़ी के गति में विनियमित करने में मदद मिलता है बच्चे। भारत में राज्य का मुखिया कौन होता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, संसद, राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर 8। The head of the state in India is the, Bharat में राज्य का मुखिया कौन होगा? मजेदार सवाल, बताइए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 8।
बच्चे एक चीज देखो, राज्यपाल, लेकिन कभी-कभी सेटर क्या करता है कि राज्यपाल ना देके यहां पर चीफ जस्टिस देगा या कुछ भी देगा, तब हम प्रेसिडेंट मानेंगे। क्यों मारेंगे? क्योंकि भारत राज्यों का एक <clears throat> राज्यों का एक संघ है, राज्यों का एक संघ है। एक याद रहेगा, याद रहेगा जरा बताओ जी सर, क्योंकि क्वेश्चन बिल्कुल सेम रहेगा, केवल ऑप्शन के साथ छेड़ देगा। हाँ अरुण, ये प्रीवियस ईयर CBT 2 का है बच्चे, 2016 में जो पूछा है, तब याद रखना। नेक्स्ट, बांग्लादेश में सरकार के प्रकार का नाम बताइए। बांग्लादेश में जो सरकार के प्रकार हैं उसका नाम क्या है बताइए। इस्लामिक गणराज्य, संसदीय लोकतंत्र, संघीय गणराज्य, संवैधानिक राजशाही। क्वेश्चन नंबर 9। हाँ बच्चे गर्म पानी है तभी तो थोड़ी सी गले में खराश हो जाती है ना, लगातार पढ़ाते रहते हैं तो। <coughs> माफी चाहेंगे। तो बांग्लादेश में सरकार के प्रकार का नाम क्या है? पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। देख रहे हो, संसदीय लोकतंत्र, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। तो बांग्लादेश के जनवादी गणराज्य के राजनीति एक संसदीय प्रतिनिधि लोकतांत्रिक गणराज्य के संदर्भ को, जिसमें प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली सरकार होती है। ऑप्शन नंबर, जातीय संसद बोलते हैं क्या बांग्लादेश के संसद को, क्या बोलते हैं जरा बताइएगा। बांग्लादेश के संसद को क्या कहते हैं? बांग्लादेश के संसद को क्या कहा जाता है जरा बताइएगा। जातीय संसद कहते हैं क्या? कौन सा भारतीय राज्य अपनी सीमाओं को अन्य भारतीय राज्यों की अधिकतम संख्या के साथ साझा करता है? मणिपुर, पश्चिम बंगाल, असम, उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर 10 बताइए। Which Indian state shares its borders with the maximum number of other Indian state? तो आपको पता है कि सर यूपी होता तो हम मार देते, अब यूपी तो है ना, अब यूपी नहीं है तो यूपी के बाद कौन होगा? असम होगा। अगर असम भी नहीं होता तब क्या होता जरा बताइए। अगर मान लो असम नहीं है ऑप्शन में, तब हम किस राज्य को रखेंगे? असम के बदले किस राज्य को रखना पसंद करेंगे आप, जो असम और असम और वो राज्य बिल्कुल सेम है, समान है? बताइए।
क्या होगा? क्योंकि यूपी तो पता है कि सर नौ राज्य, अगर असम ना होता तब क्या होता? अगर असम नहीं होता तब हम तेलंगाना लगा, छत्तीसगढ़ लगाते। क्या लगाते? छत्तीसगढ़। क्या लगाते? छत्तीसगढ़। आइए देखिए, असम और छत्तीसगढ़ दो भारतीय राज्य हैं जो सात राज्यों के साथ सीमा साझा करते हैं माय डियर। कौन कौन? असम की सीमा से पश्चिम में पश्चिम बंगाल, उत्तर पूर्व में अरुणाचल प्रदेश, पूर्व में नागालैंड और मणिपुर, दक्षिण में मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। जबकि छत्तीसगढ़ के पड़ोसी राज्य की बात करें तो उत्तर में उत्तर प्रदेश, उत्तर पूर्व में झारखंड, पूर्व में उड़ीसा, दक्षिण पश्चिम में तेलंगाना, पश्चिम में महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और दक्षिण में आंध्र प्रदेश। क्लियर है भाई, समझ में आ गया? छत्तीसगढ़ होगा। चलिए आगे आइए। अब देखो क्वेश्चन आया बहुत मजेदार कि dash does not refer to the game of playing card. इनमें से कौन सा शब्द ताश खेलने के खेल को संदर्भित नहीं करता है? पूल, ब्लैक जैक, स्क्वैश या सॉलिटेयर, त्यागी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बताइए क्या होगा? तो बच्चे क्या होगा? स्क्वैश। अरे दीपिका पल्लिकल, दीपिका पल्लिकल दिनेश कार्तिक की वाइफ है ना। तो स्क्वैश एक गेंद का खेल है जिसे दो या चार खिलाड़ी चार दीवारों वाले कोर्ट में एक छोटी खोखरी खोखली रबर गेंद से खेलते हैं। बसई आर्द्र भूमि हरियाणा के किस जिले में स्थित है? ये मैंने पढ़ाया आज दोपहर बारह बजे। देख लो भैया कि जो मैं पढ़ा रहा हूं सवाल पूछे जा रहे हैं कि नहीं पूछे जा रहे हैं, बताइए भाई। गुरुग्राम अभी तो बताया मैंने दोपहर को। तो बसई आर्द्र भूमि हरियाणा के गुड़गांव या गुरुग्राम में है। बसई आर्द्र भूमि को भारत के महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्रों में एक के रूप में मान्यता प्राप्त है। नेक्स्ट, दूध में वसा की मात्रा को अनुकूलित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? विटामिन फोर्टिफिकेशन, पाश्चुरीकरण, मानकीकरण, समरूपता। क्वेश्चन नंबर तेरह। तो दूध में वसा की मात्रा को कंट्रोल करने के लिए, ऑप्टिमाइज करने के लिए जिस प्रोसेस को हम उपजात अपनाते हैं वो स्टैंडर्डाइजेशन कहते हैं, मानकीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? मानकीकरण कहते हैं, बिल्कुल याद रखिएगा। तो मानकीकरण की प्रक्रिया में दूध की वसा की मात्रा को जो प्राकृतिक न्यूनतम मतलब बिल्कुल कम करना है, फैट की मात्रा को कम करना है, 3.25% से कम करना शामिल है। किस राज्य में लोकसभा की दूसरी सबसे अधिक सीटें हैं? Which state has the second highest number of seats in the Lok Sabha? Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, West Bengal, Maharashtra. Question number चौदह।
बताइए। तो भाई महाराष्ट्र कितने? 48। महाराष्ट्र में 48 है, यूपी में 80 है, यूपी में 80 है। अच्छा जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा महाराष्ट्र में राज्यसभा सीट कितनी है? राज्यसभा कितनी? राज्यसभा, अरे भैया वेस्ट बंगाल में 42 तो ठीक कह रहे हो, चलो ठीक है मान लिया। राज्यसभा बताओ ना, राज्यसभा अभी तक किसी का जवाब ना आया राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा की बात करें तो 19 है, कितने? 19, ठीक है, याद रहेगा 19 है। नेक्स्ट, लोकसभा में महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा सीटें 48 है, किसके बाद? यूपी के बाद। भारत में पहला भौगोलिक संकेत टैग किया गया उत्पाद, बहुत आसान, देख लो भाई ये सब सवाल तो बिल्कुल देखो, टिक करो। दार्जिलिंग चाय कब किया था? 2004 में, कुछ सोचना नहीं, आगे बढ़िए। तो दार्जिलिंग टी पहला भारतीय उत्पाद से भौगोलिक संकेत टैग मिला था 2004 में, बिल्कुल इंपॉर्टेंट। किस देश से सुभाष चंद्र बोस अंग्रेजों के खिलाफ मदद लेने गए थे? America, France, Germany, Singapore. Question number 16 बताइए। From which country did Subhash Chandra Bose go to seek help against the British? क्या होगा, क्या होगा भाई? जर्मनी। देख लो, मजा आ गया। तो सुभाष चंद्र बोस अंग्रेजों के खिलाफ मदद लेने के लिए कहां गए थे? जर्मनी गए थे। क्योंकि भाई 2000 अगर आप देखोगे जर्मनी की बात करें ना, तो आप ये देखोगे यहां पे इस समय सिचुएशन, अगर सुभाष चंद्र बोस अंग्रेजों के खिलाफ मदद के लिए जर्मनी गए और 29 मई 1942 को सुभाष चंद्र बोस की मुलाकात जर्मनी के सर्वोच्च नेता एडोल्फ हिटलर से हुआ है, है ना। मैं जर्मनी बोलने लगा था, बहुत बढ़िया, मतलब आप जर्मनी बोलने लगे थे लेकिन जर्मनी बोले नहीं।
बहुत शानदार। सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान अंग्रेजों से लड़ने के बाद जापान की मदद से, अब देखो एक क्वेश्चन और आएगा, जापान की मदद से आजाद हिंद फौज का गठन। अब सवाल बनता है अगर कि आजाद हिंद फौज का गठन किसके मदद से किया गया, तब आप क्या कहोगे? जापान की मदद से। ओहो, ठीक है। और यहीं पर इन्होंने नारा दिया कि जय हिंद और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। याद रहेगा, याद रहेगा बच्चे। चलिए आगे देखिए, डॉक्स फाइल के साथ बनाया गया है तो वो कौन सा फाइल है? Word processor, paint, power point, spreadsheet. Question number 17 बताओ तो भाई क्या होगा? ये वर्ड प्रोसेसर है बच्चे, एक वर्ड प्रोसेसर है, तो डॉट डॉक्स फाइल के साथ बनाया गया है, ये वर्ड प्रोसेसर है, है ना। Next, file extension docs Microsoft द्वारा बनाया गया एक नया प्रारूप है और पहली बार इसे 2007 में उपयोग किया गया था। ये सीबीटी 1 में भी पूछा है और पहले पूछा है, सोचो। नेक्स्ट, डैश 12 राशियों से संबंध नहीं रखते हैं। कौन नहीं रखते हैं भाई? ओफियूकस या Aquarius, Libra, Pisces. Question number 18 देख रहे हो, मतलब अब राशिफल भी पढ़ाएगा भाई, झाड़ फूक करना सीख लो, राशिफल पढ़ना सीख लो, तो क्या होगा? तो 12 राशियों से कौन संबंध नहीं रखता है? ओफियूकस। ओफियूकस my dear. अब सोचो कि उष्णकटिबंधीय राशि चक्र के 12 राशियों के अलावा ओफियूकस को 13वें चिन्ह के रूप में इस्तेमाल करते हैं। क्या करते हैं? 13वें चिन्ह के रूप में इस्तेमाल करते हैं इसे। ये देखो 12 राशियों का क्रम देख लो भाई। अब राशिफल भी पढ़ने पड़ेंगे और राशिफल पढ़ते पढ़ते बता देख लेना कि भाई शादी वादी कब होगा, नौकरी वोकरी कब लगेगी आपकी। तो 12 राशि क्या होगा भैया देख लो, यहां से शुरू करो, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। देख लो आपका अपना राशि कौन सा है, है ना। आगे देखिए, तो taxonomy is basically related to वर्गीकरण मूल रूप से किससे संबंधित है? जैव विविधता, कर संरचना, खगोल विज्ञान की एक शाखा, मानव व्यवहार का अध्ययन। क्वेश्चन नंबर 19।
भाई अपने अपनी राशि मत बताओ ना तो शादी वादी सेट हो जाएगा ऐसे ही, यहीं पे यहीं पे सब कुछ सेट हो जाता है आप लोग का। जैव विविधता, जैव विविधता बायोडायवर्सिटी किसने रखा? तो वर्गीकरण मूल रूप से किससे संबंधित है? बायोडायवर्सिटी से संबंधित है। तो वर्गीकरण आमतौर पर जीवित जीवों का वर्णन, नामकरण और वर्गीकृत करने के सिद्धांत को संदर्भित करता है, ठीक है, याद रखियो। अब देखो टूथपेस्ट का घटक नहीं है, जो हम लोग टूथपेस्ट यूज करते हैं ना, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? आजकल एक ऐड आया है तो बुढ़िया जो बुढ़ी अम्मा है वो बहुत तेज गुस्सा करती है, हाँ, नमक खाने के लिए नमक है ही ना, टूथपेस्ट में नमक की बात करते हैं। तो भैया बताइए टूथपेस्ट का कौन सा घटक नहीं है? मजेदार सवाल। लुब्रिकेंट होता है क्या टूथपेस्ट में? आप बताओ लुब्रिकेंट होता है क्या? कहां होता है लुब्रिकेंट? लुब्रिकेंट होता तो वो लिक्विड पार्ट होता। टूथपेस्ट की बात करते हैं बच्चे, अगर लुब्रिकेंट होता तो वो लिक्विड होता, लिक्विड है ही ना। जबकि अपघर्षक है, फ्लोराइड है और सरफैक्टेंट है, एवरीथिंग है, है ना। तो अपघर्षक एक विशिष्ट टूथपेस्ट का कम से कम 50% होता है। फ्लोराइड्स भी है जो कैविटी को रोकने में सबसे, फ्लोराइड्स क्या करता है कि कैविटी को रोकने में टूथपेस्ट में विभिन्न रूपों में फ्लोराइड सबसे लोकप्रिय सक्रिय तत्व है। क्या क्या होते हैं? सरफैक्टेंट होते हैं, फ्लोराइड होता है, डाइथिलीन ग्लाइकोल होता है, ट्राइक्लोसन होता है, आपके सामने है ना। क्लियर है बच्चे, यहां तक समझ में आ गया? आगे देखिए, प्लूटो ग्रह की खोज किस वर्ष की गई थी? 1925, 1930, 1935, 2006। क्वेश्चन नंबर 21 बताइए। इसलिए कहते हैं कि 2016 का जो क्वेश्चन है वो देख के जरूर जाइयो, क्योंकि क्या पता रिपीट जरूर होगा, बिल्कुल 100% होगा। बताइए सवाल नंबर 21 क्या होगा? The planet Pluto was discovered in the year, क्या होगा क्वेश्चन नंबर 21? जितने भी 2006 वाले बच्चे हैं ब्रेक लगा दो। प्लूटो की खोज दो हज़ार उन्नीस सौ तीस में की गई और 2006 से इसे दर्जा छीन लिया गया कि भाई प्लूटो अब बौने ग्रह है, बौना ग्रह बन गया ये, ठीक है, याद रखिएगा। तो किसने खोज की भाई? तो लोवेल और अन्य खगोलविदों की भविष्यवाणियों के आधार पर प्लूटो को 1930 में लोवेल वेधशाला में क्लाउड टॉमबॉग ने खोजा था, ठीक है। नेक्स्ट, 1955 में किसका नाम बदलकर भारतीय स्टेट BANK कर दिया गया? बहुत आसान, क्वेश्चन नंबर 22।
Bank of Bengal, Bank of Bombay, Madras Bank, Imperial Bank of India. Question number 22। तो भाई इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर एसबीआई कर दिया गया इसके। और इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कब किया गया? 1921 में, ठीक है, याद रखिएगा। तो 1 जुलाई 1955 को State Bank of India Act 1955 के अनुसार एसबीआई का गठन किया जाता है। इसे इंपीरियल बैंक के कारोबार और उपक्रम को अपने कब्जे में ले लिया। इसीलिए आप 1 जुलाई को देखिएगा, 1 जुलाई को देखिएगा एसबीआई डे के रूप में मनाया जाता है, एसबीआई डे, ठीक है। नेक्स्ट, एनी बेसेंट ने निम्नलिखित में से कौन सा अखबार शुरू किया था? बताइए क्वेश्चन नंबर 23 बच्चे। Which of the following newspaper was started by Annie Besant? Question number 23 बताओ। तो भाई न्यू इंडिया, कौन इंडिया? न्यू इंडिया किसने शुरू की? एनी बेसेंट ने शुरू की, ठीक है। नेक्स्ट, तो न्यू इंडिया 20वीं सदी की शुरुआत में एक दैनिक समाचार पत्र एनी बेसेंट द्वारा शुरू किया गया था। यह अखबार भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े मुद्दों को उजागर करने के लिए शुरू किया गया था। प्रसिद्ध निषिद्ध शहर किस देश में है? फ्रांस, इटली, चीन, यूएसए। क्वेश्चन नंबर 24, the famous forbidden city is in, तो फेमस फॉरबिडन सिटी मतलब रोक निषिद्ध शहर चीन में है। किसे निषिद्ध शहर का संज्ञा दिया गया? देखो निषिद्ध शहर जो है ना, मध्य बीजिंग में चीन में एक महल परिसर है और मिंग राजवंश जो है से किंग राजवंश के अंत तक पूर्वी चीनी शाही महल, अब यह महल संग्रहालय बन गया, म्यूजियम बन गया। डैश का उपयोग प्रशीतन में किया जाता है बच्चे। Dash is used in refrigeration, chlorofluorocarbon, carbon dioxide, nitrogen peroxide, ammonium oxide. Question number 25 बताइए क्या होगा, क्या होगा भाई? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो किससे निकलता है? तो फ्रिज से, एसी से, सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैर विषैले गैर ज्वलनशील रसायन, इसमें कार्बन, क्लोरीन, फ्लोरीन के परमाणु होते हैं। इनका उपयोग एयरोसेल स्प्रे के निर्माण में किया जाता है, फोम पैकेजिंग में भी इसका इस्तेमाल होता है। हैली के धूमकेतु के साल में पृथ्वी के आसपास के क्षेत्र में लौटने की उम्मीद है। क्वेश्चन नंबर 26 क्या होगा जरा बताइएगा, सोच के बताना। क्वेश्चन नंबर 26 गलती मत करना, पाप लगेगा। बताइए क्वेश्चन नंबर 26, Halley's comet is expected to return to the vicinity of the earth in the year, क्या होगा?
जब कह रहा है लौट कर, तो आपको याद होगा कि लास्ट हेलिकॉमेट 1986 में दिखाया था। तो ये एक बार में चक्कर लगाने में कितने वर्ष करता है? छिहत्तर वर्ष। छह छह बारह के दो, आठ सात पंद्रह, एक सोलह, बीस बासठ, बीस हजार बासठ, सॉरी दो हजार बासठ, बीस हजार नहीं, तो छिहत्तर वर्षों में एक बार चक्कर लगाता है, लगाता है ना। अब देखो यहां पर इकसठ दिया है जबकि है बासठ, तो इसीलिए जो समकालीन है एवरेज में हमने दो हजार इकसठ लगा दिया। क्लियर है? क्यों लगा दो हजार इकसठ समझ में आ गया, क्योंकि जनरली कितना होता है दो हजार बासठ होगा। तो आखिरी बार यह धूमकेतु उन्नीस सौ छियासी में पृथ्वी के पास था और इसके दो हजार बासठ में लौटने का अनुमान है। तो याद रखिएगा दो हजार बासठ नहीं था ऑप्शन में, फिर भी हम लोगों ने क्या लगाया, दो हजार इकसठ लगाया, याद रखिएगा। क्यों? आगे देखो, असममित डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन ADSL कैसा टेक्नोलॉजी है? एक वायरलेस डेटा संचार, एक वायर्ड डेटा संचार, या और amateur radio communication, satellite communication क्या होगा? देखो अब वायर्ड डेटा कम्युनिकेशन भाई option number B, option number B. तो कहता है सर, है ना, अरे बात है समझ में, क्या हो गया भैया, कोई इशू? दो हजार तिरसठ रहेगा तब तो भाई दो हजार तिरसठ रहेगा तभी दो हजार इकसठ ही जाएंगे, और अगर ये दोनों इस तरह तो देगा नहीं, है ना। बैकअप के साथ कौन सत्य नहीं है? Which one is not true with backup? Backup backup जो हम लोग बोलते नहीं है, हम लोग जब कंप्यूटर यूज करते हैं तो बैकअप की बात करते हैं, तो which one is not true with backup? Backup के साथ कौन सा सत्य नहीं है बताइए। कंप्यूटर फाइलों की सटीक प्रतिलिपि, exact copy of computer files, it is part of business continuity plan, PCs don't require regular backup, या off site and on site backup are more beneficial. तो क्या होगा भैया, कहा सत्य नहीं है। अच्छा ये बताओ, पीसी को नियमित बैकअप की आवश्यकता नहीं है? भाई है, चार घंटा लाइट कट गया, हालत खराब पीसी, टे टे बोलना शुरू कर देगा बिल्कुल, ऑप्शन नंबर सी है ना। तो पीसी यूजर कंप्यूटर के आंतरिक हार्ड डिस्क के एक संलग्न बाहरी जो हार्ड डिस्क है हटाने योग्य मीडिया जैसे अंगूठे संग ड्राइव दोनों पर विचार कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, भारत के डोमिनियन की अवधि को संदर्भित करते हैं। देखो कितने मजेदार सवाल पूछा है कि डोमिनियन ऑफ स्टेट जो है, डोमिनियन ऑफ इंडिया है, उसको हम कब से कब तक मानेंगे? विभाजन पूर्व दिन, स्वतंत्रता पूर्व के बाद, गणतंत्र दिवस के बाद, या गणतंत्र दिवस के लिए स्वतंत्रता दिवस। क्वेश्चन नंबर उनतीस बताइए क्या होगा भाई? गणतंत्र दिवस के लिए स्वतंत्रता दिवस यानी 15 अगस्त को जब आजाद हुआ तब 26 जनवरी 1950 के बाद। ठीक है, option number D is correct. यानी कहता भारत का डोमिनेंस है, भारत संघ कहेंगे। भारत के आधुनिक गणराज्य और एक स्वतंत्र राज्य का पूर्ववर्ती था जो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आजाद हुआ और 26 जनवरी 1950 के बीच अस्तित्व में रहा था। ठीक है, नेक्स्ट की बात करें, काकोरी ट्रेन डकैती। सर आपने लगा रखी है क्या आज? भाई क्या लगाने बोला बताओ बच्चे, क्लोज ऑप्शन है, आंसर देने में डर लग रहा है। My dear, इसलिए कहते हैं कि जो मेंस वाले क्वेश्चन को देखकर जाना जरूरी है। बताओ क्या कहते हो, मेंस वाले क्वेश्चन को देख के जाना जरूरी है या नहीं? आप बताइए जरा सा, मेंस वाले क्वेश्चन को देख के क्या कहते हो, देख के जाना जरूरी है या नहीं जरूरी है? इसलिए कहते हैं मेंस वाले क्वेश्चन को देख के जाना बहुत जरूरी है, देख के जाइए। काकोरी ट्रेन डकैती सब काकोरी ट्रेन एक्शन नाम कर दिया गया। 9 अगस्त 1925 को घटना को अंजाम दिया गया। ठीक है, तो काकोरी षड्यंत्र की बात करें, ब्रिटिश भारत सरकार के खिलाफ भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 9 अगस्त 1925 को काकोरी और लखनऊ के पास ट्रेन डकैती हुई थी। आगे देखिए, भारत में चांदी का सबसे पहला प्रमाण किस संस्कृति में मिलता है? Mauryan culture, Gupta culture, Mughal culture, Harappan culture. Question number इकतीस, बताओ क्या होगा? देखो हड़प्पा संस्कृति, मजेदार सवाल, आप जानते हो कि हड़प्पा संस्कृति में चांदी का साक्ष्य मिलता है। कई बच्चे लगाएंगे गुप्त संस्कृति, कई बच्चे लगा देंगे गुप्त काल। क्यों जब पता है कि गुप्त काल में सोने का सबसे ज्यादा सिक्का मिला, सोने का सबसे ज्यादा सिक्का था, लगा दो गुप्त काल, पता चलेगा भैया जो भी आपका जना जमा पूंजी था वो जीरो परसेंट चेंज हो गया।
तो भाई भारत में चांदी का सबसे पहला प्रमाण हड़प्पा संस्कृति में कहां से मिलता है? कुणाल रोजदी, कुणाल रोजदी। बताओ जरा सा कुणाल कहां है? कुणाल कहां है? कुणाल, कुणाल कहां है भाई? कुणाल कहां है? कुणाल बताओ, कुणाल कहां है बताना जरा। कुणाल कहां है भाई? कुणाल किस राज्य में है? तो मैं आपको बता दूं फतेहाबाद, फतेहाबाद हरियाणा। ठीक है, तो याद रखना कुणाल और रोजदी ये स्थान। अरे भाई मेरे, ओ लल्ला, मेरे लाल, मेरे पीले, कुणाल कोई बच्चा कोई दोस्त का नाम ना है, कुणाल ना स्थान का नाम था। कुणाल और रोजदी, कुणाल और रोजदी यहीं से चांदी के मुकुट प्राप्त हुए हैं। कुणाल से चांदी के मुकुट प्राप्त हुए हैं। तो फतेहाबाद हरियाणा। ओह लाल, ओह ओहो, क्या बात है मेरे सोना, है ना, बाबू सोना वाले बाबू सोना को ढूंढ रहे हो अपना। ओह चलो चलो चलो, कोई ना कोई ना कोई ना। चलिए, विनकोव 19 क्या है? उत्परिवर्तित corona virus, Covid vaccine candidate या इरिटिस या इंजीनियर एंटीबॉडी उत्पाद। क्वेश्चन नंबर 32। ओहो, कोई ना कोई ना कोई ना कोई ना बच्चे। अच्छा परवा जी रिजल्ट आ गया आपका, क्या बात है, कॉन्ग्रेचुलेसन। तो भैया इंजीनियर एंटीबॉडी प्रोडक्ट विनकोव 90, ये क्या है? 2020 का सवाल है, current affairs 2020 का सवाल है। ये मत पूछना कि सब पुराना है, यहां से current affairs आपको देखने को मिलेंगे एक आध पीस। तो विंकोव 19 एक इंजीनियर चिकित्सीय एंटीबॉडी है जो सार्स सीओ टू, सीओवी टू को प्रभावी ढंग से बेअसर करने के लिए पाया गया था। ये कहां पर? हैदराबाद विश्वविद्यालय द्वारा इसे बनाया गया है। महान फिल्म निर्माता और लेखक सत्यजीत रे किस राज्य से थे? उड़ीसा, असम, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर 33। बताओ बच्चे, देखो कैसा पूछा है सवाल, देख लो कि मेंस में कैसे पूछे गए हैं। Satyajit Ray the legendary film maker and author was from which state, किस राज्य से हैं बताइए। तो my dear इनका संबंध पश्चिम बंगाल से है, लगाएंगे महाराष्ट्र। कहां से ये? पश्चिम बंगाल, याद रखियो पश्चिम बंगाल, ठीक है। जिसने भी महाराष्ट्र लगाया सुधार लो। तो सत्यजीत रे एक भारतीय फिल्म निर्माता, लेखक, गीतकार, पत्रिका संपादक, चित्रकार, संगीतकार थे। पश्चिम बंगाल से ताल्लुक रखते थे। 1965 में पद्म भूषण, 1985 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार और भारत रत्न के प्राप्त करता थे। शानदार उपलब्धि है ना। मई 2021 तक किसी भी भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाली महिला मुख्यमंत्री कौन है? जे जयललिता, ममता बनर्जी, मायावती, शीला दीक्षित। क्वेश्चन नंबर 21, बताइए क्या होगा भाई। लाइक वाइक तो किया करो यार, कम से कम साढ़े पांच सौ बच्चा है, बताओ। ये गलत बात है, ये गलत बात है। <clears throat> सर क्लास कितने बजे शुरू होता है? श्रवण कुमारी 2 बजे से। अरे ममता बनर्जी, अच्छा मई 2021 का अभी भी है, अभी भी है ममता बनर्जी। और ये 2011 में मुख्यमंत्री बनी थी पहली बार, 2011 में मुख्यमंत्री बनी थी पहली बार, याद रखियो 2011 में मुख्यमंत्री बनी थी पहली बार। तो ममता बनर्जी ने तीसरी बार बंगाल के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, वह 2011 से राज्य की मुख्यमंत्री रही हैं। बोल तो प्रेम से सियावर रामचंद्र की जय। सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़ा वर्ग एस ई बी सी अधिनियम किस भारतीय राज्य से जुड़ा हुआ है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, thirty five. Socially and educationally educationally backward classes act किस राज्य से? तो महाराष्ट्र से। कहां से? महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में मराठा समुदाय के लोगों को नौकरियों और दाखिलों में आरक्षण देने के लिए सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा वर्ग अधिनियम 2018 लागू किया गया है। याद रखिए, it's a very very important. ठीक है, नेक्स्ट, किस देश ने 10,000 किलोमीटर रिवरवेज को ड्रेज करने के लिए एक मेगा योजना शुरू की है? Which country has launched a mega scheme of dredge 10,000 kilometres of riverways? तो क्या होगा भाई? बांग्लादेश। बांग्लादेश ने 10,000 किलोमीटर रिवरवेज को ड्रेज करने के लिए एक मेगा योजना शुरू किया है।
हाँ, मराठा आरक्षण भाई। बांग्लादेश सरकार ने देश में 10,000 किलोमीटर नदी मार्गों को खोदने के लिए बड़े पैमाने पर योजना शुरू की है और ये ड्रेजिंग का काम 178 नदियों पर किया जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, 178 नदियों पर किया जाएगा ये। नेक्स्ट, हर साल पत्रकारों के खिलाफ अपराधों के लिए दंड से मुक्ति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? When is the international day to end impunity for crimes against journalist observed every year? क्या होगा बेटा? ये सुप्रीम कोर्ट ने हटा दिया तो 2018 का न्यूज था ना वो, वो 2018 का न्यूज था तो बनाना पड़ेगा ना आखिर। 2 नवंबर को कब मनाते भाई? 2 नवंबर को। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2 नवंबर को पत्रकारों के खिलाफ अपराधों के लिए दंड से मुक्ति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में नामित किया है, ये याद रखिएगा बिल्कुल। गोनी नाम का तूफान किस देश में आया था? फिलीपींस, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। क्वेश्चन नंबर अड़तीस। The typhoon named Goni has hit which country? तो गोनी तूफान फिलीपींस में हिट किया था। किसे किया था? फिलीपींस में। यानी गोनी नाम का एक सुपर टाइफून फिलीपींस से टकराया। इसे पिछले 4 वर्षों में सबसे शक्तिशाली तूफान माना गया है। किस संगठन ने आंध्र प्रदेश में गो इलेक्ट्रिक अभियान शुरू किया? ऊर्जा दक्षता ब्यूरो, भारतीय मानक ब्यूरो, केंद्रीय विद्युत अनुसंधान संस्थान, भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी। क्वेश्चन नंबर 39। तो किसने? ऊर्जा दक्षता bureau, bureau of energy efficiency, option number A is correct. ठीक है, नेक्स्ट, ऊर्जा दक्षता ब्यूरो ने आंध्र प्रदेश राज्य में गो इलेक्ट्रिक अभियान शुरू किया है। राज्य सरकार ने आंध्र प्रदेश लिमिटेड के गैर पारंपरिक ऊर्जा विकास निगम को चार्जिंग स्टेशन स्थापित करने के लिए राज्य नोडल एजेंसी के रूप में नामित किया है। तो भाई ये था आज का session my dear. अच्छा उनचालीस क्वेश्चन हुआ ना, चलो आज उनचालीस चालीस क्वेश्चन। और याद रखना आज मैराथन है, 6 से 8 बजे तक 2 घंटे का मैराथन चलेगा अनअकैडमी पे, और मिस मत करियो। 4 बजे भी क्लास है आपकी अनअकैडमी पे, फिर 9 बजे और 10 बजे, तो मैराथन मिस मत करना 6 से 8। हाँ बच्चे group d के लिए क्लास कर सकते हो, अगर मजा आया हो तो भाई लाइक वाइक ठोक दिया करो यार, बिल्कुल देखो है ना। आप रेगुलर दोपहर 12 बजे जुड़िए, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं वहां Static GK धमाकेदार तरीके से देख रहे हैं।
ठीक है। और दोपहर दो बजे भी आप जुड़े हमारे साथ, रेगुलर कंटिन्यू जुड़े रहिए। एक चीज मैं बताऊं, SSC का जैसे कैलेंडर आया है वैसे आप अपने दिमाग में कैलेंडर सेट करिए और हमारे साथ ज्वाइन करिए अनअकैडमी रेफरल कोड बाबा टेन लगाकर बच्चे, जिससे आपकी तैयारी और ज़बरदस्त सुपर तैयारी हो जाएगी। सारा सब्जेक्ट यहाँ कवर करते हैं हम लोग ना। और इस बार कॉम्बैट दिमाग में सेट कर लो, छब्बीस दिसंबर को क्वांट का और दो जनवरी को रीजनिंग का। कोड क्या लगाएंगे, बाबा टेन कोड लगाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं ना। तीन क्वेश्चंस तीन डाउट आप पूछ सकते हो अपने भाषा में अनअकैडमी पे, और प्लस पे जुड़ते हैं तो unlimited access, study material, study planner, कई सारे फीचर्स हैं। और सबसे बड़ा फीचर आप अपने एजुकेटर से बात करके क्वेरी दूर कर सकते हो, ठीक है। session मजा आएगा तो लाइक ठोक के जाना, जितने सारे बच्चे हैं अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के लिए रेफरल कोड बाबा टेन लगाकर आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है भाई। session अच्छा लगा तो लाइक करना। मिलते हैं बच्चे फिर, अभी चार बजे भी स्पेशल क्लास है और आज छह से आठ दो घंटे का मैराथन है, तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जहां पीडीएफ है वहां पर हम अटैच करवा देंगे ताकि पहुंचने में आसानी हो, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, thank you.